मैं अगले जिस प्रोडक्शन के बारे में आपसे बात करना चाहूंगा वो कृष्णा विडोज पर तो उसके बारे में भी बताईए वो आइडिया वो विचार कैसे आया और फिर उसको आपने कैसे स्टेज पर उतारा तो वो भी ऐसे है कि मैं साउथ से हूँ मैं सिर्फ आपको तोड़ा प्रियांबिल बता हूंगी तो साउथ में ना बहुत सारा बहुत सारे सॉंग से कृष्ट के लिए पाइदा हुआ कृष्णा ये कृष्णा चोटा कृष्णा ये बिनो ब्रूडफुल कृष्णा जब साजारण मानुष नहीं है कृष्णा ये नो बहुती स्पेशल तो मैंने सोचा में ब्रूंदा बन गई थी और वहां पर मैंने सारे जो विडोस हैं उनकी प्लाइट तेक तो टूटाउजन तूटाउजन में शायद में ब्रूंदा बन गई थी एक यात्रा होता है उस यात यहां पर लोग वहां पर कैंप लगा के एक दो दिन रहते हैं और उपन्या सुनते हैं उसके बाद यह नो दपेल्ग्रिमिज चंटिनूज तो मुझे वह तीन बार उस पिल्ग्रिमज में नाष्ने के लिए उन्होंने नाष्ने मतलब पर्फोर्मेंस करने के लिए क्रिशन को देखने की कोई जरुवत नहीं है उनका नाम बुलाओं। लुट देखने सब्सकाइब होया जुट एक उनकाइब हीडिए.. तुम्हारा तुम्हें तुम्हें मेरे ले बहुत कुछ कर दिया और मैं तुम्हें नमस्कार करते हूं क्यूं नहीं चाहिए तुम्हारी नाम बोलूगी तुस काफी है मैं टीक हूँ सिर्फ तुमारी नाम कि जैन्धिमोख्ष ने किया Prahalad ने किया दुक्रावपदी ने किया सिफ नाम बोला ना में भी नाम बोलागी क्रिशन कृष्णा तुमा जाओगी तुमा अगर मुस को रखे मैंने सारे जो नो गर से उनने बाहर कर दिया होगा एवी डोस को वो लोग जहां पर आ रहे है कृष्ष्णा को दोल के, कहा है वो कृष्ष्णा, इनकी स्थिती क्यों इतना, you know, sad. जहाँ थे महीMा隊 सकता है, कि भीदा देने के, अदेना कोई ड् людей कोष़्चा का थただ पाद, अद्दायसमीम स्कूर्म नगिए हुआथ् एक बात, चैन्की बखे तयूजचा नगिए हैँ सकती कि अच्रूचान, तो मध्यानियो जोसे में परोग तोस परन्दावस हीएओंगे प्रच्टूना करते हिं लाग शत्यूहस के लिए लाग पार्च्टित दृविप्रेशानि भी लाग प्रया लेक लिए लेग कर दोड़ी уже को दोड़ी ऐसांस्ड्रीप असांस्दृप्रिश्प्रेश तो puck अज खुछ संपयर बच्पन से, उनको रिष्णा जैसे, शीओंनि सम्भड़े लिख्टि, यचुन्य मन्मे, सोर्थ कैसे हो ना चाई जया हुआए, क्रिष्णा जैसे, सॉंपूर्मानद, ज्मूर्दि, अशची बजैसे लिखेत् Bossati कि वेप्टि. यह निकालते हैं, यह निकालते हैं, पुछ सुसाइटी is very cruel, सुसाइटी है नहीं उनमें compassion नहीं है, हम दर्दी नहीं है, कुछ नहीं है, संप्रदाया एक होता है, मगर वो संप्रदाय में compassion होना बहुत जरूरी है, एमपती जो बोलते हो कमपाशन जो बोलते हो करुणा वो भी बहुत बड़ी चीज़ है करुणा बहुत बड़ी चीज़ है मगर हम लोग करुणा के बाद बोलते ही नहीं संप्रदाया, संप्रदाया अगर उस संप्रदाया से किसी का जीवन तो उस संप्रदाय की जरूरत क्या है? इसको बदलना चाहिए, वो सोच वचार है. संप्रदाय ऐसे एक दिन में नहीं हुआ, सोच वचार है, इसको बदल भी सकते हो. तो मुझे लगा कि इस सोसाइटल में अपाशन नहीं है. You know, I mean, so that is why I got this written. And this girl, she gets marriage, becomes a widow, they take away her jewelry, they take away, put her, you know, a white sari pen, you know, a bedo, a khonee में बैटो. क्योंकि बहुत सारे घरों में ए जो विडोस है ना, विद्वा आवरतों को अशुब मानते हैं. और वो बहुती बहुती गलत पात है. एक पती होने से, ना होने से कोई अशुब नहीं होसाथ. और उसकी उन्होंने चूस नहीं किया, कि उसकी पती मर जाए. कि उसकी पडिदी नहीं है, कि उसकी जगा, कि मेरे जिंदगी कही नहीं जाए हा है. इस वार्पीड़े आप मेरा रिद्दावन, जो आहा त। उस वक्त मेरा पुलर सौंग्से एक्रिशनी के डिदोसे कोंई च्रिशनी है। पर इमाजिनेशन के चिर्चना काते है को हैं। उसम इंपलागरे कच्ट मेरा काते हैं। उनका, you know, body, उनकी smile, सब कुछ मदुरम है ना, अदरम मदुरम, नैनम मदुरम, वदनम मदुरम, हसितम मदुरम, मदुरारी पते, अखिलम मदुरम, सब कुछ मदुर है, उस मदुर की फीचे बाग के वो, उसको डून के डून के मतुरा पहुंचते हैं, मतुरा में क्या होता है, सिर्फ पांडास है, फ्रीस है, साब लोग उनकी एक्स्प्लॉइट करते हैं, चोटी लड़की, सुन्दर लड़की, अखेली लड़की, कोई परिवारवाल नहीं है, कोई भी नहीं है, विडो है, तो उसका एक्स्प्लॉइटेशन होता है, इस लड़की ने, आत्माहत्या करते हैं, क्योंकि उनको कृष्णा मिलता नहीं, दून के दून के, मिलते हैं ये लोग, है ना, तो इस वे बिरी साद, प्रड़क्शन ऑफ माइन, मैं पहले ही बोलती हूँ, अगर आपको हैपी प्रड़क्शन चाहिए, तो एए हैपी प्रड़क्शन नहीं है, ये सोसाइटी पर कॉमेंटरी है, इस एक दूनों प्रड़क्शन के बारे में बात करते करते, एक सवाल मेरे जहन से रह गया, वो मैं पूछ लेता हूं कि आपके पास अभिने के लिए भी आफर साय आपने कुछ सेलेक्ट किये कुछ सेलेक्ट नहीं किये इसके पीछे की वजह क्या थी इसलेक्ट ओप्या है डिलार क्या है कि वे सब्सक्रा थनकार्ण देख अच्ची झोंकि प्तिक परीए डिल्ला सुबस्ड़श क्या छोछ और साय। So, yeah, what I did, that story was based on a dancer's story. So I was the dancer heroine in that series, Shruti Bolkin, and I did a lot of classical dance, my items, regular items. And I wanted to popularize classical dance, so we did it. It was very nice. Before that, I did one episode for Heva Malini's Nupur. When she called me, she saw me dance in, you know, music academy, Raj. And she said, there's a Devadasi's role, a younger role, if you can just come and do it. So at that time, I had a performance for something, and I went to, you know, Chidambaram. And in two days, I learned all the Navasandhis from, you know, Kitapa Pillai Guruji. He was a very, you know, famous Natumana those days, Wadiyar, which you call him Wadiyar, Kitapa Pillai. So he was Heva Malini's guru also, teacher. So she made him, made me, you know, he made him teach me. And we shot that, those Navasandhis, Brahma Sandhi, Indra, Vayu, Varuna, you know, what's happening in Navasandhi. So I did that, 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 and I was supposed to be the court dancer. Chikavidha Rajendra's court dancer, he was a Mohini Atam dance. So I learned Mohini Atam, and I was excited because I could learn a different form. So I learned Mohini Atam, and I performed for that. That was MS Satyu's direction. Kirish Karnath had offered me Utsav, those days. And I had shot, I had started shooting for it also. Ek din ka shooting bhi me gai ti, you know, Utsav ke liye. Magar my father was very upset. He called Kirish Karnath and told him that he didn't want me to act in the mood. So Kirish said, okay, you know, your father doesn't like it. So we will get somebody else to. Ye video aapko kaisi legi? Hame zarur batahein. इस video के comment box में जाएं और अपनी राये रखें. इसके अलावा, रागगिरी को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें. जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे, आपके पास जानकारी यानि नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा. आप वक्त हो तो तुरन देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं. हम आपको बता दें कि रागगिरी भारतिय शास्त्रिय संगीत के बारे में जागरुकता फैलाने का एक मंच है जो एक रेजिस्टर्ड रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तोर पर ये मुहीम चला रहे हैं, जिसका टाइटिल है सुनेंगे तभी तो है